यस प्लीज, नमस्कार। हमने अपने Negotiable Instruments Act के पिछले लेक्चर में Negotiable Instruments Act की बेसिक चीज़ों के बारे में देखा था कि Negotiable Instruments Act में क्या क्या शामिल होता है, किन चीज़ों के बारे में डील करता है, इसके ऊपर आरबीआई एक्ट कैसे अप्लीकेबल होता है, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट अप्लीकेबल होता है कि नहीं होता है, प्रोमिसरी नोट क्या होता है, उसकी एसेंशियल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं। आज हम देखने वाले हैं कि बिल ऑफ एक्सचेंज क्या होता है, प्रोमिसरी नोट और बिल ऑफ एक्सचेंज के बीच में क्या डिफरेंस होता है, और इसके साथ ही साथ हम ये भी देखने वाले हैं कि चेक क्या होता है और चेक और बिल ऑफ एक्सचेंज में क्या फर्क होता है। तो आज का डिस्कशन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। Negotiable Instruments Act का ये दूसरा लेक्चर है, पिछला लेक्चर पहला लेक्चर था। इस स्लाइड पे हम लोगों ने खत्म किया था। अब इसके अगली वाली स्लाइड पे चलते हैं। ये स्लाइड प्रोमिसरी नोट की लास्ट कैरेक्टरिस्टिक थी। अब इसके आगे चलते हैं। What is a bill of exchange? It is defined in section number 5. Bill of exchange is an instrument in writing. तो पहली बात तो ये कि ये भी राइटिंग में ही होगा। Containing an unconditional order signed by the maker, और इसी मेकर को हम ड्रायर कहते हैं, directing a certain person to pay certain sum of money. तो यहां पे प्रोमिसरी नोट से कुछ अलग चीजें दिखाई दे रही हैं। Bill of exchange is an instrument in writing, करीब करीब प्रोमिसरी नोट जैसा है। Containing an unconditional order, promissory note में आप याद कीजिए वहां लिखा था containing unconditional promise, signed by the maker directing a certain person. यहां पे किसी और को डायरेक्शन दी जा रही है to pay a certain sum of money only to a certain person or to the order of a certain person or to the bearer of the instrument. अब इस डेफिनेशन को पूरा फिर से एक बार पढ़ लीजिए। It is an instrument in writing containing unconditional undertaking to pay a certain sum of money to a certain person, but the maker or drawer will give an order to pay this money to some other person. So, अब अगर हम इसके आगे चलने की कोशिश करें तो बिल ऑफ एक्सचेंज का सिंपल सा फॉर्मेट है। हालांकि मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, एक्ट ने ना तो प्रोमिसरी नोट का कोई फॉर्मेट बताया है, एक्ट ने ना तो बिल ऑफ एक्सचेंज का कोई फॉर्मेट बताया है, बट फिर भी for simplicity name of the drawer, amount, कितने टाइम के बाद पैसे देंगे, कितने देंगे, Signed, name of the drawee, address of the drawee, signed name of the drawer, address of the drawer. यही ड्राई जो है इसी को आदेश दिया गया है पेमेंट करने का। अभी हम इसको और एग्जांपल से समझेंगे। तो characteristics of bills of exchange, इस पे बढ़ने से पहले जरा हम बिल ऑफ एक्सचेंज को बहुत ध्यान से अब समझ लेते हैं। क्या डेफिनेशन में कहा गया? Bill of exchange is an instrument in writing containing unconditional order to pay a certain sum of money to a certain person, containing unconditional order. ये भी स्टैम्प पेपर पे ही बनेगा। अब देखिए जरा, मैं एक एग्जाम्पल लेता हूं, बहुत ध्यान से इस एग्जाम्पल को समझिएगा, बहुत लंबा करने वाला हूं इस एग्जाम्पल को। इसमें कई पार्टियां इंट्रोड्यूस होंगी, बड़ा मजेदार स्ट्रक्चर आपको देखने वाला है। मैं यहां पे रखता हूं D1, मैं यहां पे रखता हूं D2, दो लोगों को रखा मैंने। मैं यहां पे रखता हूं P1, ठीक है। D1 Delhi में है, P1 Patiala में है, D2 Dehradun में है। पहले लोकेशन समझ लीजिए। Negotiable Instruments Act पूरे हिंदुस्तान पे लागू होता है, ये तो सेक्शन 1 में आपने पहले ही देख लिया था। अब ये तीन पार्टियां मैंने अभी यहां पे क्रिएट की हैं, तीन पर्सन्स को क्रिएट किया है। एक दिल्ली में है, एक पटियाला में है, एक देहरादून में है, ठीक है। ये जो P1 है, P1 जो है ये पेंटर है। इसने घर पेंट किया था दिल्ली वाले साहब का, तो इनके बीच में अमाउंट ड्यू था 1000 रुपए। पेंटर का 1000 रुपए D1 के ऊपर ड्यू था। अब पेंटर पैसे मांगने गया तो D1 के पास तरीके थे, कैश दे दो, चेक दे दो, प्रोमिसरी नोट दे दो। लेकिन देखिए, कैश देना पड़ेगा तो अपनी जेब से देना पड़ेगा, चेक देना पड़ेगा तो अपने बैंक अकाउंट का देना पड़ेगा। अब आपकी जेब में पैसे होंगे तब तो आप देंगे, बैंक में पैसे होंगे तब तो आप देंगे। प्रोमिसरी नोट में भी अल्टीमेटली आपके ऊपर ही जिम्मेदारी पड़ने वाली है, क्योंकि मेकर आप हैं, अल्टीमेटली आपको ही पेमेंट करना, आप प्रॉमिस टू पे लिखेंगे उसमें। एक और इंस्ट्रूमेंट है हमारे पास, बिल्स ऑफ एक्सचेंज। अब देखिए दिल्ली वाले साहब ने इसको क्या बोला कि भाई देखो, अब यहां से बिल ऑफ एक्सचेंज शुरू हो रहा है, ध्यान से देखिएगा एकदम, कि मैं तुम्हें एक बिल ऑफ एक्सचेंज दे देता हूं 1000 रुपए का, ठीक है, और वो एक महीने बाद पेमेंट होगा, बोलो मंजूर है? अगर पेंटर को मजबूर नहीं है तो आप बिल ऑफ एक्सचेंज नहीं दे सकते, वही पे ही है, उसी को पैसा मिलेगा। अगर वो एग्री करता है तब आप उसे बिल ऑफ एक्सचेंज दीजिए। ओके, तो साहब मैं तुमको 1000 रुपए का एक बिल ऑफ एक्सचेंज दे देता हूं, एक महीने के बाद इसका पेमेंट होगा, लेकिन इस बिल ऑफ एक्सचेंज को लेकर के तुम कहां जाओ? देहरादून। कहां जाओ? देहरादून। बहुत ध्यान से समझिएगा, देहरादून जाओ। इसी स्टेज को हम आगे चल के कहेंगे प्रेजेंटमेंट। D2 है मेरा दोस्त, देहरादून में है, बहुत अच्छा दोस्त है, वो तुमको पेमेंट कर देगा। मेरा भी उसके ऊपर 1000 रुपया बाकी है कभी का, वो तुमको पेमेंट कर देगा, तुम जाओ, लेकिन तुमको जाना पड़ेगा, ये प्रेजेंटमेंट करना पड़ेगा। अब देखिए, फिर ध्यान से देखिएगा, मरता क्या ना करता, ये प्रेजेंटमेंट करने देहरादून पहुंचा। अब जब ये देहरादून में पहुंचा, D1 के दरवाजे को नॉक किया, खुलवाया, तो D1 क्या कह सकता है? D1 क्या कह सकता है? अरे ओए, मैं नहीं जानता किसी D1 को। D2 ने जब दरवाजा खोला तो क्या बोला? मैं नहीं जानता किसी D1 को, किसी का नौकर थोड़ी हूं कि कोई कागज लिख के दे देगा और मैं पैसे दे दूंगा, मैं नहीं जानता, निकल। रिजेक्ट कर दिया उसने। क्या किया? रिजेक्ट कर दिया। अब यहीं पे समझ लीजिएगा, यहीं पे समझ लीजिएगा, इस रिजेक्शन को क्या कहते हैं? इसको कहते हैं डिसऑनर बाय नॉन एक्सेप्टेंस।
ये बिल यहीं पे डिसऑनर हो गया। जब डिसऑनर होगा तो ऑब्वियसली बताइए क्या होगा, ये P1 क्या करेगा, P1 फिर लौट के इनके पास आ जाएगा, P1 फिर लौट के D1 के पास आएगा कि भाई उसने तो मना कर दिया, मेरा टाइम भी खर्च हो गया, मेरा किराया भी खर्च हो गया, उसने तो मना कर दिया। स्ट्रक्चर फिर से देखिएगा एक बार। D1 ने P1 को कोई बिल लिख के दिया कि लेके चले जाओ, D2 Dehradun में रहता है, वहां पे इसको प्रेजेंटमेंट करो और वहां से तुमको पैसे मिल जाएंगे। जब P1 D2 के पास लेकर के गया तो D2 ने रिजेक्ट कर दिया। इसी घटना को Negotiable Instruments Act में टेक्निकली कहते हैं डिसऑनर बाय नॉन एक्सेप्टेंस। और बिल की लायबिलिटी किसके पास आ जाती है दोबारा लौट के? D1 के पास। ओके, दूसरी स्थिति भी हो सकती है, दूसरी स्थिति भी हो सकती है, ये एक्सेप्ट कर ले, ये एक्सेप्ट कर ले। ओके, बहुत बढ़िया। एक्सेप्ट करेगा तो अपना साइन करेगा कि हाँ मैं स्वीकार करता हूं कि मैं तुम्हें 1000 रुपए का पेमेंट एक महीने के बाद दे दूंगा। ठीक है। अब जरा देखिए पार्टियों की स्थिति क्या है। D1, इसी को Negotiable Instruments Act में हम कहते हैं drawer of bill of exchange. P1, इसी को निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में हम कहते हैं पेई और होल्डर, क्योंकि इस इंस्ट्रूमेंट पे P1 का ही नाम लिखा हुआ है, ये पेई है। D2 का नाम क्या है? ड्रॉई। तीन पार्टियां पहले हो गई, D1 drawer, P1 payee, D2 drawee. Okay, D2 drawee हो गया। जब इसने रिजेक्ट कर दिया तो बिल लौट के फिर आ गया इनके पास। अगर एक्सेप्ट कर लेगा तो यही D2 क्या बनेगा? एक्सेप्टर। इसका मतलब एक्सेप्टर कुछ और नहीं होता बल्कि वो व्यक्ति होता है जिसका नाम ड्राई के रूप में बिल में लिखा होता है, और जब वो बिल को प्रेजेंटमेंट करने पे एक्सेप्ट कर लेता है वैसे ही उसका नाम क्या बन जाता है? ड्राई की बजाय एक्सेप्टर। और सुनिए, जब एक्सेप्टर होता है तो इसका लीगल इंप्लीकेशन क्या है? लीगल इंप्लीकेशन ये है कि अब इस देहरादून वाले भाई के ऊपर इसकी प्राइमरी लायबिलिटी आ गई। फिर से समझिएगा, P1 के पैसे D1 पे ड्यू थे, प्राइमरी लायबिलिटी किसकी थी? D1 की। अगर D1 cash देता तो अपनी प्राइमरी लायबिलिटी को डिस्चार्ज करता, अगर D1 check देता तो D1 की प्राइमरी लायबिलिटी है पेमेंट करने की, अगर D1 promissory note देता तो भी D1 ही प्राइमरीली लायबल था। लेकिन D1 ने अपनी इस प्राइमरी लायबिलिटी को शिफ्ट कर दिया। शिफ्ट कैसे किया? एक बिल लिख करके शिफ्ट किया, और शिफ्ट करने पर जिस आदमी ने एक्सेप्ट कर लिया, अब उसने प्राइमरी लायबिलिटी एक्सेप्ट कर ली, अब उसने प्राइमरी लायबिलिटी एक्सेप्ट कर ली। तुम अपने गम मुझे दे दो, मैं उसे अपनी खुशी बना के जी लूंगा। D2 का कहना है, D2 का कहना है, D2 acceptor हो गया, अपनी प्राइमरी लायबिलिटी कर दिया, एक्सेप्ट कर दिया। ओके, जब ये एक्सेप्ट कर लेगा, जब ये एक्सेप्ट कर लेगा तो P1 क्या करेगा? अब समझिएगा P1 क्या करेगा। एक्सेप्टेंस तो हो गई, अब इसको ले चलते हैं यहां पे। P1 के पास ऑप्शन है कि इसको अपने तकिए के नीचे दबा के रखे, एक महीने तक दबा के रखे, एक महीने बाद जाए और D2 से पेमेंट लेकर के आए। लेकिन मार्केट में ये नहीं होता, पर्सनल रिलेशन में हो सकता है, मार्केट में ये नहीं होता। मार्केट में क्या होगा, P1 जाएगा किसके पास? किसी बैंकर के पास, बैंकर के पास जाएगा। क्या करने के लिए कि देखो भाई, D1 ने एक बिल लिखा है, D2 ने इसको एक्सेप्ट कर लिया है, D1 ने लिखा, D2 ने एक्सेप्ट किया, एक्सेप्टर की साइन है, एक्सेप्टर की डेट है, एक महीने के बाद पेमेंट होगा, बिल की अमाउंट है 1000, मैं तुम्हारे पास अभी आया हूं, तुम मुझे अभी पेमेंट कर दो, एक महीने के बाद इनके पास जाना, तुमको 1000 रुपए मिल जाएंगे। अब देखिए, आपको पता है बैंक तो ब्याज के लिए काम करता है, तो बैंक ने कहा ठीक है, मैं तुमको अगर अभी 1000 रुपए दे दूं और मुझे भी एक महीने के बाद 1000 ही मिले तो मैंने क्या कमाया? तो एक काम करो, तुम इसके 950 रुपए ले लो और मैं एक महीने के बाद इसको D2 को पेश करके 1000 रुपए लूंगा। इसी घटना को क्या कहते हैं? Bill discounting. अरबों का बिजनेस है ये, भारत में अरबों का बिजनेस है, बिल डिस्काउंटिंग का अरबों का बिजनेस है।
मार्केट में अरबों का बिजनेस चलता है ये बिल डिस्काउंटिंग का। ये होगा कैसे? P1 क्या करेगा, इसी बिल ऑफ एक्सचेंज के पीछे क्या करेगा, अपना साइन, और इसमें क्या लिखेगा, पे टू बैंकर। कल आपको बताया था इसी घटना को क्या कहते हैं, इंडोर्समेंट। मतलब P1 को जो इस बिल पर पेमेंट रिसीव करने का अधिकार था, वो अधिकार वो किसके फेवर में ट्रांसफर कर देगा, बैंकर के फेवर में। बैंकर एक महीने के बाद D2 के पास जाएगा और अब D2 इस बिल का पेमेंट करेगा। अगर आप कहते हैं कि अभी भी D2 ना करे तो क्या होगा, बिल डिसऑनर होगा। लेकिन इस घटना को कहेंगे डिसऑनर बाय नॉन पेमेंट। तो दो तरह से डिसऑनर होते हैं, डिसऑनर बाय नॉन एक्सेप्टेंस और मैच्योरिटी के टाइम पे डिसऑनर बाय नॉन पेमेंट। हालांकि मार्केट में डिसऑनर खूब होते हैं, ऑनर भी खूब होते हैं। डिसऑनर और ऑनर होते हैं तो ऑनर पे तो कोई बात नहीं, डिसऑनर पे मामला अदालत में आता है। तो फिर से समझिएगा, D1 ने P1 को बिल लिखा, D2 को दिया, D2 ने एक्सेप्ट कर लिया, तो P1 इसको डिस्काउंटिंग करा सकता है या अपने पास रख सकता है। कैसा भी करे, P1 की हालत पेई और होल्डर की है। अगर इसने बैंकर को दे दिया तो P1 की पोजीशन क्या बनेगी, एंडोर्सर की। बैंकर की पोजीशन क्या बनेगी, एंडोर्सी की। पहले बताइए इतना समझ में आया कि नहीं आया? इतना समझ में आया कि नहीं आया? ध्यान दीजिएगा, इस घटना को एक्सप्लेन करना अभी बाकी है कि अगर डिसऑनर हो गया तो D1 के पास दोबारा बिल आएगा तो उस वक्त क्या होगा, उस वक्त क्या होगा। ठीक है, अब जरा सा आते हैं कि इस टाइम पे क्या होगा। देखिए P1 क्या करेगा, P1 आएगा D1 के पास, घर के नीचे से ही आवाज लगाएगा। D1 तो डर के मारे निकलेगा नहीं घर से, क्यों फिर आ गया। वो शोर करके पड़ोसियों को इकट्ठा करेगा, देखिए भाई साहब बहुत बड़े आदमी बनते हैं, बोलते हैं कि ये बड़ा आदमी हो, वो बड़ा आदमी हो, ये फैक्ट्री चलती है, वो फैक्ट्री चलती है। 1000 रुपए का बिल ऑनर नहीं हुआ, इस आदमी ने पहचानने से मना कर दिया, दिया ही नहीं, बोला ही नहीं, दरवाजा खोला ही नहीं। और देखिए अब देखिए नीचे भीड़ लगनी शुरू, क्या हो गया भाई साहब, क्या हो गया भाई साहब, क्या हो गया भाई साहब, क्या हो गया भाई साहब। अब P1 तो बिल्कुल पूरे जोश में, आज तो मैं आपकी इज्जत उतार के जाऊंगा। अब क्या उतर रही है? इज्जत। अब बताइए D1 क्या करेगा? भाई D1 के पास पैसे रहे होते तो पहले ही उसने कैश दे दिया होता, चेक दे दिया होता, प्रोमिसरी नोट दे दिया होता। D1 के पास नहीं था, तभी तो उसने बिल ऑफ एक्सचेंज का सहारा लिया कि किसी और के ऊपर लायबिलिटी शिफ्ट करने की कोशिश करी, नहीं था उसके पास। लेकिन ये तो P1 तो नीचे से आवाज लगाया जा रहा है, लगाया जा रहा है, लगाया जा रहा है। आप बताइए क्या करें? इस टाइम D1 ऊपर वाले से प्रार्थना करेगा, ठीक उसी तरह जैसे द्रौपदी ने की होगी, हे किशन मेरी लाज बचा लो, हे किशन मेरी लाज बचा लो। लेकिन वो द्वापर युग था, ये कलयुग है। वहां तो श्री कृष्ण अदृश्य होकर के आए और लाज बचा ली। यहां पे हीरो खिड़की का शीशा तोड़ के आता है, यहां पे हीरो खिड़की का शीशा तोड़ के आता है, अगर आता है तो, अगर आता है तो। तो P1 तो इनके यहां आवाज लगाए हुए हैं। बताइए P1 की शिकायत क्या है? इसने एक्सेप्ट नहीं किया, यही शिकायत है ना, या पेमेंट नहीं किया, यही शिकायत है। अब इसकी शिकायत P1 की दूर कैसे हो सकती है कि अगर नॉन एक्सेप्टेंस से ये बिल डिसऑनर हुआ है तो कोई एक्सेप्टर मिल जाए, या नॉन पेमेंट से ये बिल डिसऑनर हुआ है तो कोई पेयर मिल जाए, कोई पेमेंट करने वाला मिल जाए। यहीं पे अगर कोई हीरो खिड़की तोड़ करके आया तो उसको क्या कहते हैं? Acceptor for honour. देखिए ये पहला आदमी है जो बिल में बिना प्रायर मेंशन के एंट्री मार रहा है, एक्सेप्टर फॉर ऑनर। इसको एक्सेप्टर फॉर ऑनर कहते ही इसीलिए हैं कि ये आदमी आकर के बिल को डिसऑनर होने से बचा लेता है। ये आदमी आके बिल को डिसऑनर होने से बचा लेता है। ये कब कब आता है? जब भी कोई बिल डिसऑनर हो जाता है। एक्सेप्टर फॉर ऑनर तभी आता है जब कोई बिल डिसऑनर हो जाता है। बताइए इतना स्ट्रक्चर आपकी समझ में आया कि नहीं? कई पार्टियां इंट्रोड्यूस की हम लोगों ने, कई टर्म इंट्रोड्यूस किए हम लोगों ने। कौन कौन से टर्म इंट्रोड्यूस हो गए? ड्रायर इंट्रोड्यूस हो गया, पेई होल्डर इंट्रोड्यूस हो गया, ड्रॉवी इंट्रोड्यूस हो गया, बैंकर इंट्रोड्यूस हो गया, एक्सेप्टर फॉर ऑनर इंट्रोड्यूस हो गया। घटनाएं कौन कौन सी आ गई? बिल ऑफ एक्सचेंज की राइटिंग आ गई, बिल ऑफ एक्सचेंज का प्रेजेंटेशन आ गया, डिसऑनर बाय नॉन एक्सेप्टेंस आ गया, डिसऑनर बाय नॉन पेमेंट आ गया और एक्सेप्टर फॉर ऑनर आ गया। ठीक है, अब इसके आगे चलें जरा बिल ऑफ एक्सचेंज की कैरेक्टरिस्टिक देखते हैं। बहुत मजेदार एक्ट है, मनी इंस्ट्रूमेंट्स का एक्ट है, तो जाहिर सी बात है इस एक्ट की प्रैक्टिस में आपको कमाई का भी स्कोप बहुत बढ़िया है। अब जरा आगे चलते हैं और समझते हैं कि बिल ऑफ एक्सचेंज की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं। ये आपको याद आएगा कि जैसे कल हम लोगों ने प्रोमिसरी नोट्स की कैरेक्टरिस्टिक की थी, कुछ कुछ उसी तरह की बातें यहाँ पे लिखी जाने वाली हैं, कुछ कुछ उसी तरह की बातें यहाँ पे लिखी जाने वाली हैं। ओके, अब जरा आते हैं characteristics of bills of exchange. What are the characteristics? It must be in writing, of course. Oral में नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट की कोई वैल्यू होती ही नहीं है। It must contain an order to pay. It is the essence of the bill that its drawer orders the drawee to pay money to the payee. Unconditional order, जैसे कल प्रोमिसरी नोट में अनकंडीशनल प्रॉमिस थी, वैसे बिल ऑफ एक्सचेंज में ऑर्डर भी अनकंडीशनल ही होगा। ये नहीं कि मैं आदेश दे रहा हूं कि इस आदमी को 1000 रुपये दे देना अगर तुम्हारे पास हो तो, अगर तुमने अपनी बीवी के गहने बेचे हो तो तुम दे देना 1000 रुपए अगर ये तुम्हारी बेटी से शादी करने को तैयार हो तो। ये सब ड्रामेबाजी बिल ऑफ एक्सचेंज में नहीं चलती, प्रोमिसरी नोट में भी नहीं चल रही थी। Signature of the drawer, the drawer must sign the instrument, otherwise bill will be ineffective. Okay, अब जरा आगे चलते हैं इसकी कैरेक्टरिस्टिक को देखने के लिए। पार्टीज, अभी बताया आपको ड्रॉयर है, ड्राई जो कि एक्सेप्टर बनता है, and the payee are the necessary parties to a bill which shall be specified in the instrument. ये लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है। ड्रॉयर का नाम, ड्राई का नाम, पेई का नाम बिल ऑफ एक्सचेंज में अवश्य लिखा होना चाहिए। All these three parties may not be three different persons. अब बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, one can play the role of the two, but there must be two distinct persons in any case. देखिए, हम बोलते भी हैं कि बिल ऑफ एक्सचेंज में तीन पार्टियां होती हैं, प्रोमिसरी नोट में दो पार्टियां होती हैं, लेकिन बिल ऑफ एक्सचेंज में जो तीन पार्टियां हैं वो तीन लीगल स्टेटस हैं वास्तव में। अब इसको जरा सा देखिएगा क्या मैं कहना चाहता हूं।
देखिए, D1 ने लिखा था D2 को, यहां पे P1 था, ये दिल्ली, ये पटियाला और ये देहरादून, यही है ना स्ट्रक्चर, देहरादून, यही स्ट्रक्चर। एक सवाल आपके दिमाग में आया होगा कि आखिर D1 के लिखने पे D2 क्यों पेमेंट कर दे, क्यों पेमेंट कर दे? मैं आपके नाम कोई बिल लिखूं तो आप पेमेंट कर देंगे किसी और को? आप पूछेंगे कि सर आपका कर्जा थोड़ी खाया हुआ है। यही बात इसमें छिपी हुई है कि D2 तभी देगा ना जब या तो आपका कोई बहुत खास जानने वाला हो या D2 के ऊपर आपके पैसे पहले से ड्यू हो। मान लीजिए D1 ने D2 का कोई काम किया था जिसमें 1000 रुपए उसके ड्यू हैं। किसके ड्यू हैं? D1 के। किससे लेने हैं? D2 से। तो D1 के पैसे ड्यू हैं किसके ऊपर? D2 के ऊपर। 1000 रुपए उसको लेने हैं। तो D2 के सामने क्या ऑप्शन है देने का? D2 cash दे दे, D2 cheque दे दे, D2 D1 को एक प्रोमिसरी नोट दे दे। ये जो छिपी हुई बात है बिल ऑफ एक्सचेंज में वो बता रहा हूं आपको। या एक और तरीका है, वो D1 से कह दे कि भैया तुम एक बिल ऑफ एक्सचेंज मेरे नाम लिख दो, मुझे ऑर्डर दे दो 1000 रुपए पेमेंट करने का, 3 महीने बाद मैं पेमेंट कर दूंगा, तो 3 महीने की मैच्योरिटी पीरियड का एक बिल लिख दो और मैं पेमेंट कर दूंगा। सवाल आया इस P1 का, किसके लिए बिल लिखा जाए? पैसा तो D1 को लेना है। तो D1 ने कहा ऐसा है कि इस बिल में पेई भी मैं ही रहूंगा। तो देखिए इस बिल में दो ही पार्टियां हैं, सॉरी दो ही पर्सन है, D1 और D2, लेकिन लीगल पार्टियां कितनी है? 3 है। एक कैपेसिटी में D1 bill लिख रहा है तो D1 क्या है? ड्रॉयर। दूसरी कैपेसिटी में D1 ही क्या है? पेई, और D2। तो D1 इस बिल को लिखेगा, D2 इसे एक्सेप्ट करेगा, और एक्सेप्ट करने के बाद आपको पता है क्या होगा, D1 जाएगा बैंकर के पास, 1000 रुपए का बिल 950 में डिस्काउंट कराएगा, बैंकर 3 महीने तक इंतजार करेगा और 3 महीने बाद ये बैंकर इस बिल को लेकर के किसके पास पहुंचेगा? D2 के पास।
कि D1 ने इस बिल पे पेमेंट रिसीव करने का अधिकार मुझे दे दिया है, मैं उसको 950 रुपए दे चुका हूं, D1 अपने घर गया और अब आप इस बिल का पेमेंट किसको कीजिए, मुझे कीजिए। Is that right? तो मेरे कहने का मतलब है पर्सन दो हो सकते हैं, लेकिन उन दो पर्सन्स का जो लीगल स्टेटस है वो हमेशा तीन लोगों में बटेगा। ड्रॉयर अवश्य होगा, ड्रॉई अवश्य होगा और पेई भी अवश्य ही होगा। ये तीन लोग तो होंगे इसमें। अब जरा सा इसके आगे चलते हैं, इस एग्जाम्पल को खत्म करते हैं। तो इतना मजेदार कि आप अपने ही नाम में बिल लिखिए, अपने ही आपको पेई बनाइए और फिर बिल अगला आदमी एक्सेप्ट करेगा, आपको देगा और आप मजे लीजिए डिस्काउंट करा करके। अब आगे चलते हैं अगली कैरेक्टरिस्टिक की तरफ। करीब करीब ऐसी है प्रोमिसरी नोट जैसी, certainty of person and amount, the sum must be certain, payment in kind is not valid. जैसे प्रोमिसरी नोट में हम लोगों ने देखा था कि कोई ये बोल दे कि मैं आपको 500 रुपये भी दूंगा, साथ में अपना घोड़ा हाथी भी दूंगा, तो प्रोमिसरी नोट वैलिड नहीं था। वैसे ये भी है। स्टैंपिंग कल भी बताया था कि प्रोमिसरी नोट स्टैम्प पेपर पे लिखा जाएगा या सादे कागज पे लिख के उस पे जुडिशियल स्टैम्प चिपकाया जाएगा। वही हाल प्रोमिसरी नोट के साथ साथ बिल ऑफ एक्सचेंज का भी है। ये भी या तो स्टैम्प पेपर पे लिखा जाएगा या इसको सादे कागज पे लिख के इसके ऊपर स्टैम्प चिपकाए जाएंगे। And it can not be made payable to bearer on demand. ये लाइन क्यों लिखी है आप में से कोई बता सकता है? थोड़ा सा ट्राई कीजिए, हो सकता है आपको कुछ याद आ जाए प्रोमिसरी नोट के लेक्चर का। मैंने आपको बताया था एक सेक्शन 31 है जो Reserve Bank of India Act से आता है, उसने दो चीजों पर रोक लगा रखी है। प्रोमिसरी नोट बियरर को पेएबल नहीं बनाया जा सकता originally, bill of exchange bearer on demand को पेएबल नहीं बनाया जा सकता ओरिजिनली। ओके, अब एक अच्छे टॉपिक पे आते हैं जो अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, distinction between promissory note and bill of exchange. देखिए मैं आपको बताऊं, ये जो डिस्टिंक्शन के प्रश्न होते हैं ना, ये सबसे आसान होते हैं, क्योंकि दो चीजों के बीच में फर्क पूछा है। तो अगर आप एक चीज को अच्छी तरह जानते हैं, दूसरी चीज को अच्छी तरह जानते हैं, तो उनके बीच में फर्क तो आप बता ही सकते हैं। जैसे आपके दो मित्रों के बीच में डिस्टिंक्शन पूछी जाए तो आप क्या बताएंगे? एक का नाम एक्स है, दूसरे का वाई है, एक इस एरिया में रहता है, दूसरा उस एरिया में रहता है, एक के फादर ये करते हैं, दूसरे के फादर ये करते हैं, एक इस नौकरी में करता है, दूसरा बिजनेस करता है, एक की लंबाई 5 फीट 8 इंच है, दूसरे की लंबाई 5 फीट 2 इंच है। यही सब तो बताएंगे आप।
तो अगर आप दो लोगों को जानते हैं तो उनके बीच में फर्क बता सकते हैं। यही हाल होता है दो टर्म्स के बारे में, लीगल टर्म्स के बारे में, कि अगर आप उन दोनों को अच्छी तरह से जानते हैं तो उनके बीच का फर्क भी बता सकते हैं। शुरुआत करते हैं। Promissory note, it contains a promise to pay. It contains a promise to pay. And bill of exchange, it contains an order to pay. एक प्रॉमिस करता है पेमेंट करने की, दूसरा ऑर्डर करता है पेमेंट करने के लिए। दूसरा फर्क है, the liability of the maker of a note is primary and absolute. मतलब क्या है, अभी बता रहा था मैं कि अगर आपने कोई प्रोमिसरी नोट बनाया है तो उसका पेमेंट करने की जिम्मेदारी किसकी होगी? आपकी और सिर्फ आपकी होगी। लेकिन बिल ऑफ एक्सचेंज में यही लायबिलिटी शिफ्ट होती है। The liability of the drawer of the bill is secondary and conditional. अब इसमें कंडीशनल क्या है कि अगर ड्राई ने एक्सेप्ट कर लिया तो प्राइमरी लायबिलिटी किसकी हो जाएगी? ड्राई की। और इस ड्रायर की लायबिलिटी क्या होगी? सेकेंडरी। कंडीशन यही है, अगर उसने एक्सेप्ट किया तो ड्रायर की लायबिलिटी सेकेंडरी होगी। Third, it is presented for payment without previous acceptance by the maker. क्यों जरूरत नहीं है मेकर के द्वारा एक्सेप्ट करने की? क्योंकि मेकर ने ही तो बना के दिया है, उसको तो पता है उसने कितने का प्रोमिसरी नोट बनाया है, उसको तो पता है कि कब देना है। लेकिन बिल ऑफ एक्सचेंज में ऐसा नहीं है। If the bill is payable after sight, it should be accepted either by the drawee or by his agent before it can be presented for payment. जैसे जो ड्राई देहरादून में बैठा है, आप उसको बताएंगे ना कि भाई B1 ने एक बिल आपके नाम पे लिखा है, महीने भर बाद उसका पेमेंट होना है, अब आप महीने में 1000 रुपए का जुगाड़ कर लीजिए, तो ये तो बताना पड़ेगा उसको। कैसे बताना पड़ेगा? प्रेजेंटमेंट होगा तभी बताना पड़ेगा। It cannot be made payable to the maker himself, that is maker and payee cannot be the same person. Promissory note की इस कैरेक्टरिस्टिक के बारे में मैंने कल आपको अच्छी तरह बताया था कि मेकर अपने नाम में कोई प्रोमिसरी नोट बना ही नहीं सकता। हाँ, एक उसने एक्सेप्शन आपको बताया था कि अगर वो खुद बना के इंडोर्स कर दे किसी को तो वैलिड हो जाता है। लेकिन बिल ऑफ एक्सचेंज में क्या है, the drawer and payee or the drawee and the payee may be the same person. अभी आपको एग्जांपल देके बताया है।
And promissory note में there are only two parties, maker and the payee, बनाने वाला और पैसा प्राप्त करने वाला। And there are three parties, drawer, drawee and payee, and any of these three capacities can be filled by one and the same person. Okay, अब आते हैं एक बढ़िया डेफिनेशन पे चेक के ऊपर। चेक की डेफिनेशन जो 1881 में थी वो बाद में चल के थोड़ी सी मॉडिफाई हुई है। जो ये थोड़ी सी मॉडिफाई हुई है इसको हम लोग जरा सा आज देखने की कोशिश करेंगे। बहुत प्यारी डेफिनेशन लिखी है। पहली बात तो कहते हैं a cheque is a bill of exchange. अक्सर क्वेश्चन आता है, comment, a cheque is a bill of exchange but every bill of exchange is not a cheque. तो पहली बात तो आप ये जान लीजिए कि चेक बिल ऑफ एक्सचेंज का ही एक दूसरा रूप है, लेकिन इसमें फर्क कहां से शुरू होता है। Cheque is a bill of exchange drawn on a specified banker and is payable only on demand and includes electronic image of a truncated cheque. तो ये जो फॉर्मेट आपको दिख रहा है चेक का, इससे आप सब परिचित होंगे, इस पर तो मुझे बहुत ज़्यादा कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जरा यहाँ पे फिर आ जाते हैं। Cheque is a bill of exchange drawn on a specified banker and is payable only on demand, and it is payable only on demand. इसका क्या मतलब है जरा सा समझिएगा। देखिए, बिल ऑफ एक्सचेंज के क्या फॉर्मेट है, D1, P1 और D2, एक ड्रॉयर, एक ड्रॉई और एक पेई। अब हम इसी फॉर्मेट को जो बिल ऑफ एक्सचेंज का है इसको चेक में कन्वर्ट करने की कोशिश करते हैं। Cheque is a bill of exchange drawn on a specified banker. ये आदमी एक ऐसा बिल ऑफ एक्सचेंज जारी करना चाहता है जो चेक हो। इसका मतलब क्या होगा, इस D1 को क्या बनना पड़ेगा, अकाउंट होल्डर। कहां बनना पड़ेगा अकाउंट होल्डर? In bank. आपको बैंक में अपना एक अकाउंट खोलना पड़ेगा। Let suppose SBI, आपका अकाउंट अगर SBI में है तो आप SBI का ही चेक जारी कर सकते हैं, वही आपका होगा स्पेसिफाइड बैंकर। आपका अकाउंट SBI में भी है, आपका अकाउंट PNB में भी है, आपका अकाउंट ICICI में भी है, तो ये आप डिसाइड करेंगे कि आप किस बैंक का चेक देंगे किसी को। एक ही बैंक का चेक देंगे ना किसी को।
तो जो इसमें ड्राई है वो प्री स्पेसिफाइड होता है कि जिस बैंक में आपका अकाउंट है वो ही ड्राई है। अब सवाल उठता है इस पेई का क्या करें। देखिए, अगर आपने सेल्फ का चेक लिखा तो पेई कौन है? D1। Bill of exchange में भी ये होता है कि D1 और P1 एक ही हो सकते हैं। अगर आपने किसी और का चेक लिखा, किसी और को आप पेमेंट कर रहे हैं, तो वो हो सकता है P1, P2, P3, X limited, जिसको भी आप पेमेंट करना चाहते हो उसका नाम लिख दीजिए। कहने का मतलब क्या है कि इस चेक में भी बिल ऑफ एक्सचेंज की तरह कम से कम 3 पार्टियां होंगी जिनका लीगल स्टेटस अलग अलग होगा। एक ड्रॉयर का लीगल स्टेटस होगा, एक ड्रॉई का लीगल स्टेटस होगा और एक पेई का लीगल स्टेटस होगा। और cheque is a bill of exchange drawn in a specified banker and is payable only on demand. अब इसका मतलब समझिएगा, payable only on demand. Cheque को प्रेजेंटमेंट की जरूरत नहीं होती कि किसी ने आपको एक चेक दे दिया तो आप पहले बैंक में जाइए उसको एक्सेप्ट कराइए, एक्सेप्टेंस की जरूरत नहीं होती। आप उस चेक को बैंक के सामने लगाएंगे, या तो पेमेंट होगा या चेक डिसऑनर होगा, यही घटना होगी। इसी को कहते हैं पेबल ओनली ऑन डिमांड। आपको पता है चेक की वैलिडिटी पीरियड 3 महीने की होती है। उस 3 महीने के भीतर जब आप बैंक में जाएंगे तो यही घटना होगी, या तो बैंक पेमेंट करेगा या तो बैंक चेक को डिसऑनर करेगा। तो यहां तक तो हो गया drawn on specified banker and is payable only on demand. अब इसको समझते हैं, and it includes electronic image of a truncated cheque. ये क्या है? Electronic image of a truncated cheque क्या है? यही अमेंडमेंट हुआ। अदरवाइज जो चेक की डेफिनेशन थी शुरू वाले एक्ट में वो इतनी ही थी, a cheque is a bill of exchange drawn on a specified banker and is payable only on demand, इतनी डेफिनेशन थी। यही हिस्सा बाद में आकर के एक्सटेंशन में गया है। तो अब इसको समझते हैं कि जो हिस्सा बाद में आकर के एक्सटेंशन में गया है उसकी क्या मीनिंग है। Cheque is a bill of exchange drawn on a specified banker, it is payable only and only on demand. Bank में चेक लगाएंगे तो या तो पेमेंट होगा या डिसऑनर होगा। डिसऑनर होगा तो आप लीगल केस करेंगे। ये आपका एक सिंपल सा फॉर्मेट है।
बैंकर कौन है? सवाल ये उठता है बैंकर कौन है। बैंकर को भी डिफाइन करना पड़ा। वैसे तो मुझे उम्मीद है कि आप सबके कहीं ना कहीं बैंक में अकाउंट होंगे, तो कोई भी आदमी बैंकर हो सकता है। बैंकर को भी सेक्शन 3 ने डिफाइन किया, it means and includes any person and as a banker and it includes post office saving bank also. Post office में भी लोग बैंक अकाउंट खोलते हैं, पोस्ट ऑफिस वाले भी आपको चेक जारी करते हैं, पोस्ट ऑफिस का चेक भी आप किसी को दे सकते हैं, उसका भी आनर और डिसऑनर वैसे ही होता है जैसे बैंक के चेक का होता है। तो बैंकर की डेफिनेशन में ये जनरली लोग छोड़ देते हैं, it includes any post office saving bank. अब उसको समझते हैं, चेक इन इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म क्या होगा, Truncated Cheque क्या होगा। दो चीजें समझनी है, बहुत प्यारी चीजें हैं। आपको चेक की क्लियरिंग के अंदरूनी चीजें मैं यहां पे बताने जा रहा हूं। क्या है चेक इन इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म। पहले जरा पढ़ लीजिए। It means a cheque drawn in electronic form by using any computer resource and signed in a secure system with digital signature, with or without biometric signature, and asymmetric crypto system with electronic signature. Oh, बड़ी टिपिकल डेफिनेशन आ रही भाई ये तो। It means a check drawn in electronic form. अच्छा, ईमानदारी से बताइएगा, आप लोगों में से कितने लोगों ने इस तरह का चेक कभी ड्रा किया है? इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में चेक कभी ड्रा किया है? कंप्यूटर से चेक कभी ड्रा किया है? Sign in a secure system with digital signature with or without biometric signature. Biometric signature क्या है? हाथ का निशान है, अंगूठे का, कुछ ऐसा है क्या? And asymmetric crypto system with or without electronic signature. लीजिए, एक बायोमेट्रिक सिग्नेचर तो था ही था, इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर और आ गया, ये तो बड़ी गड़बड़।
ओ, ये है चेक इन इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म, और यही अमेंडमेंट था। पहले के जमाने में जो बैंकर थे वो सिर्फ कागज वाला चेक इशू करते थे। बाद में जैसे जैसे बैंकिंग सुविधाओं का विस्तार हुआ, एटीएम कार्ड आ गए, क्रेडिट कार्ड आ गए, इंटरनेट बैंकिंग आ गई, जिसमें आप कुछ पासवर्ड वगैरह ले करके या एटीएम में कुछ पिन नंबर वगैरह ले करके काम करते हैं। आप एटीएम कार्ड को कभी ठीक से देखिएगा, आगे तो उसका नाम, नंबर, डिजाइन वगैरह बना रहता है, उसको पलट दीजिएगा। जब आप पलट देंगे तो आपको एक स्ट्रिप दिखाई देगी, पट्टी, मैग्नेटिक स्ट्रिप बोलते हैं उसको। और बैंकर कहता है कि उस स्ट्रिप पे खरोंच नहीं आनी चाहिए। क्यों खरोंच नहीं आनी चाहिए? क्योंकि वहीं पे आपका सिग्नेचर इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में दर्ज होता है। और किस तरह इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में दर्ज होता है ये भी मैं बता दूं कि एसिमेट्रिक क्रिप्टो सिस्टम में भाई सिग्नेचर आप ऐसे ऐसे करके कर सकते हैं ना, करते हैं ना सिग्नेचर, कैसे भी करके कर लेते हैं। तो अब ये कोई लेटर तो है नहीं कि जिसको ABCD करके पढ़ा जाए, सिग्नेचर तो आदमी कई तरीकों से करता है। तो उस सिग्नेचर की इलेक्ट्रॉनिक इमेज को एटीएम की स्ट्रिप के ऊपर चिपकाया जाता है। कंप्यूटर रिसोर्स है, उसको एसिमेट्रिक क्रिप्टो सिस्टम कहते हैं। सिमेट्रिक का मतलब जो चारों तरफ से बराबर हो, एसिमेट्रिक का मतलब जो चारों तरफ से बराबर ना हो। तो उस एटीएम की चिप के पीछे आपका सिग्नेचर लिखा होता है, उसी सिग्नेचर की वैलिडिटी होती है। जब आप कार्ड को एटीएम मशीन में डालते हैं तो बोलता है ना कि आपकी इंफॉर्मेशन हम रीड कर रहे हैं, तो वो उस टाइम आपकी कार्ड की वैलिडिटी को चेक कर रहा होता है। तो इस चीज को कैसे डील करना था, तो Negotiable Instruments Act ने सोचा कि भाई ये भी तो एक तरह का चेक ही है, जैसे आप सेल्फ का चेक कागज पे लिखते हैं और खुद जाकर के बैंक से पेमेंट लेते हैं, वैसे एटीएम भी तो एक तरह का सेल्फ का चेक ही है। या आप इसी एटीएम कार्ड को लेकर के, क्रेडिट कार्ड को लेकर के किसी दुकान से कोई सामान खरीदते हैं, उसको आप स्वाइप करवाते हैं, तो वो वैसा ही है ना जैसे आपने कागज का चेक लिख के दूसरे के नाम में दे दिया। तो इसको चेक की डेफिनेशन में इंक्लूड करना था, जिस वजह से चेक की परिभाषा को अमेंड करना पड़ा। इतनी बात समझ में आ गई। लेकिन अभी Truncated Cheque वाला मामला है, Truncated Cheque अब आया। It means, पढ़िए इसको जरा, It means a cheque which is truncated during the course of clearing cycle. तो दो नए वर्ड आ गए, एक तो ट्रंकेटेड आ गया और एक क्लियरिंग साइकिल आ गया। It means a cheque which is truncated during the course of a clearing cycle immediately on generation of electronic image for transmission. अब ये सबसे इंपॉर्टेंट है, for transmission either by the clearing house, बहुत इंपॉर्टेंट लाइनें चल रही हैं, either by the clearing house or by the paying bank or by the receiving bank, substituting, बहुत important line, substituting further physical movement of cheque in writing. कुछ कुछ समझ में आया कि साहब जो कागज वाला चेक है ना, उसकी फोटो खींचेंगे और फिर कागज वाले चेक की बजाय फोटो को आगे बढ़ाएंगे। कुछ यही है, कुछ ऐसा ही लगता है। फिर से पढ़ते, It means a cheque which is truncated during the course of a clearing cycle immediately on generation of an electronic image for transmission either by the clearing house or by the paying bank or receiving bank, substituting further physical movement of check in writing. अब यहीं पे थोड़ा सा मैं आपको बता दूं Clearing House क्या होता है। आरबीआई का Clearing House होता है, और ये जो मैंने बताया all cheques are bill of exchange but all bills of exchange are not cheques. तो ये अब जरा सा हमें समझना पड़ेगा कि ये Clearing House वगैरह का क्या चक्कर ये बता रहे हैं, जिसमें Truncated Cheque आएगा और आरबीआई को भी बीच में ले आए किसी तरह से, तो ये क्या चक्कर क्या है, इसको तो जरा डीप में समझना पड़ेगा, इसको बिना समझे तो काम नहीं चलेगा। बहुत बढ़िया आपको एग्जाम्पल देने जा रहा हूं, इसको आराम से समझिएगा। बहुत अच्छे ग्राफिक्स इसमें आ रहे हैं, और एक बार आपको ये ग्राफिक की मूवमेंट समझ में आ गई ना, तो समझिए चेक के मामले में आप कभी गलती नहीं करेंगे। ठीक है, अब देखिए चेक क्या है। एक बिल ऑफ एक्सचेंज है जिसको एक ड्रॉयर जारी करता है।
ये है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, इसमें ड्रॉयर का अकाउंट है। अब मैं बता दूं कि Truncated Cheque क्या बोला उन्होंने, क्लियरिंग साइकिल में आएगा। इसका मतलब Truncated Cheque की घटना तभी होगी जब ये चेक किसी और के नाम में आप देंगे। अगर ये सेल्फ का चेक है तो Truncated Cheque की घटना नहीं होगी, क्योंकि वो तो ओवर the counter आपके बैंक से ही आपको पैसा मिलना है, वो क्लियरिंग साइकिल में नहीं जाता। एक नाम आपने सुना होगा, चेक क्लियर होने के लिए गया हुआ है। तो क्लियरिंग साइकिल तब आती है जब आप इस चेक को किसी और को देते हैं। तो आपने ये 1000 रुपए का cheque, State Bank of India का चेक जिसमें आपका अकाउंट है, वो लिखा और किसको दे दिया, P1 को दे दिया कि आप जाइए और मेरे बैंक से पेमेंट ले लीजिए। ओके, चूंकि ये चेक क्रॉस्ड है, बियरर तो है नहीं कि P1 सीधे चला जाए बैंक के पास और अपने नाम में पेमेंट ले आए, क्रॉस चेक है। और अगर उस एग्जाम्पल को याद कर लें तो D1 Delhi का रहने वाला है और P1 Patiala का रहने वाला है। ये एग्जाम्पल मैंने जानबूझ के चूज किया है क्योंकि आपको मूवमेंट समझानी है ना। तो पहली स्टेज ये है जब D1 ने P1 को चेक दिया, क्रॉस चेक दिया। अब P1 की मजबूरी है कि P1 इस चेक को किसी बैंक में लगाए। किस बैंक में लगाए? अपने बैंक में लगाए। तो P1 का पटियाला में अकाउंट है, अकाउंट ऑफ P1, ICICI में अकाउंट है, PNB में अकाउंट है, दो बैंक अकाउंट P1 hold कर रहा है। अब मुझे बताइए किस बैंक में लगाएगा, किस बैंक में लगाएगा? देखिए ये इस P1 की चॉइस है। P1 ने क्या किया कि इस चेक को किसके पास लगाया? PNB के पास लगाया, PNB में लगाया। P1B क्या बनता है?
रिसीविंग बैंकर, इसी के खाते में पैसा आएगा। P1 का खाता यहां, इसी के खाते में पैसा आएगा। D2 आपको अच्छी तरह से पता है, ड्राई बैंक। तो ये हो गई स्टेज नंबर 2 कि PNB में P1 ने अपना चेक लगा दिया। तो जो PNB है ये 1000 रुपए देगा किसको? P1 को। कहां से देगा? सवाल ये उठता है कहां से देगा? उसे इस पैसे को SBI से प्राप्त करना पड़ेगा। SBI है दिल्ली में, D1 का अकाउंट दिल्ली में है, PNB है पटियाला में। अब बताइए क्या होगा? PNB क्या करे? PNB क्या करे, इस चेक को SBI को भेज दे कि भाई ऐसा है, मिस्टर P1 हमारे अकाउंट होल्डर हैं और उन्होंने किसी D1 का चेक हमें लाके दिया है जिसका आपके यहाँ खाता है, तो उनके खाते में से 1000 रुपए निकालिए और हमें ट्रांसफर कर दीजिए, हमें ट्रांसफर कर दीजिए। तो SBI के पास चेक जाए तो वो D1 का सारा कुछ चेक करे और फिर पेमेंट कर दे PNB को। यही होना चाहिए, होता भी यही है, लेकिन ऐसे नहीं होता है। क्यों ऐसे नहीं होता है? क्योंकि एक आधा चेक हो तो ऐसा हो भी जाए, रोजाना लाखों करोड़ों चेक इधर से उधर होते और फिर SBI कह सकता है PNB से, भैया तुम हो कौन, हमारे पास सीधे कैसे चले आए तुम। और PNB भी बताइए किन किन बैंकों में दौड़ाता रहेगा अपने आदमियों को। उसके पास एक P1 आया, उसने SBI का चेक दे दिया दिल्ली का। उसके पास एक P2 आया, उसने ICICI का चेक दे दिया बॉम्बे का। उसके पास एक P3 आया, उसने एक चेक दे दिया अहमदाबाद का, बैंक ऑफ बड़ौदा का। कहां तक PNB दौड़ाता रहेगा? तो इस घटना को थोड़ा सा मॉडिफाई करने की आवश्यकता है। कैसे मॉडिफाई करने की आवश्यकता है, जरा सा देखिएगा। यहां क्या है, PNB। PNB क्या है? कलेक्टिंग बैंकर है, रिसीविंग बैंकर है। इनकी जिम्मेदारी क्या है? ये इस चेक को दे देते हैं किसको? RBI के द्वारा स्थापित Clearing House को। हर शहर में Clearing House का दफ्तर होता है, उसका काम ही यही होता है। इन्होंने चेक किसको दे दिया? Clearing House को। अभी अभी आपने देखा Clearing House कौन स्टैब्लिश कर रहा है? RBI। तो इस Clearing House के पास डेली हजारों लाखों चेक आते हैं अलग अलग बैंकों के।
ये Clearing House इस बैंक को इस चेक को बढ़ाएगा, एसबीआई को, कि भाई तुम्हारे यहां एक आदमी है जिसका नाम D1 है, तुम जरा उसका सिग्नेचर वगैरह टैली करो, देखो उसके खाते में कितना बैलेंस है, और अगर सब ठीक है तो मुझे एक सीए दे दो। क्या दे दो? सीए, चार्टर्ड अकाउंटेंट नहीं, इसको कहते हैं क्लियरिंग एडवाइस। ये लिख के दे दो कि ये चेक ठीक है या नहीं ठीक है। अब एसबीआई चेक करेगा। अब देखिए इस प्रोसेस में टाइम लगता है, प्रोसेस में टाइम लगता है। हो सकता है जिस टाइम D1 ने चेक दिया उस टाइम एसबीआई के उसके खाते में 1000 का बैलेंस हो। जब तक चेक इस रास्ते से होकर के पहुंचा, हो सकता है उसका 1000 का बैलेंस लाख हो गया हो या 1000 का बैलेंस 100 रह गया हो, ये भी हो सकता है। तो एसबीआई चेक करेगा D1 के डिटेल जेन्युइन है कि नहीं, उसका सिग्नेचर टैली करता है कि नहीं, उसके खाते में पैसा है कि नहीं, ये सब वो चेक करेगा। इसके बाद वो क्लियरिंग एडवाइस देगा यस और नो, कि चेक को ऑनर किया जाए या नहीं ऑनर किया जाए। अगर एडवाइस यस की है, क्लियरिंग एडवाइस यस की है, पीएनबी के पास जब ये क्लियरिंग एडवाइस आएगी तो पीएनबी P1 के अकाउंट में 1000 रुपए क्रेडिट कर देगा। अब P1 इस पैसे को निकाल सकता है। अगर यही एडवाइस नो की आ गई तो इसका मतलब चेक डिसऑनर्ड। प्रैक्टिकल लाइफ में क्या होता है सुन लीजिए। जब भी आप अपने कलेक्टिंग बैंकर के पास अपना चेक लगाते हैं तो बैंक आपके खाते में चेक के बराबर की अमाउंट क्रेडिट कर देता है। लेकिन अगर वो चेक डिसऑनर हुआ तो जितना पैसा उसने क्रेडिट किया था उसी के बराबर की रकम डेबिट भी करेगा और आपसे एक डिसऑनर का चार्ज भी ले लेगा। प्राइवेट बैंकों में तो बहुत ज्यादा है, कई जगह 200 रुपए से शुरू होकर 5-5 हजार तक जाता है। डिपेंड करता है आपके प्रोफाइल के ऊपर, बैंक के प्रोफाइल के ऊपर डिपेंड करता है। तो कहने का मतलब क्या है कि ये जो Clearing House का प्रोसेस है कैसे काम करता है, ये दो बैंकों के बीच में पैसे के क्लियरेंस को देखता है। अब देखिए पीएनबी ने ये जो 1000 रुपए आपके खाते में डाले वो तो अभी अपने पास से डाले हैं। हर 15 दिन पे ये क्लियरिंग साइकिल सेटल होती है। मतलब अगर पीएनबी को एसबीआई से 1000 रुपए लेने हैं तो एसबीआई इनको 1000 रुपए देगा। अगर मान लीजिए पीएनबी ने इस दौरान एसबीआई से 10 चेक क्लियर कराए हैं 1000-1000 रुपए के, तो एसबीआई इनको 10,000 रुपए देगा। अगर मान लीजिए पीएनबी ने इस बीच एसबीआई से 10,000 के चेक क्लियर कराए हैं और इस एसबीआई ने पीएनबी से 3,000 के चेक क्लियर कराए हैं, तो नेट अमाउंट एसबीआई पीएनबी को कितना देगा? 7,000। तो इस तरह से क्लियरिंग साइकिल का सेटलमेंट होता है। अभी तक Truncated Cheque नहीं आया, अभी तक Truncated Cheque नहीं आया। क्यों नहीं आया इसकी वजह बताता हूं। D1 ने P1 को चेक दिया था कागज का, P1 इस पीएनबी के पास गया चेक लेके कागज का, पीएनबी ने इस चेक को Clearing House को दिया, चेक किस चीज का था? कागज का। Clearing House ने ये चेक एसबीआई को दिया, चेक किस चीज का था? कागज का। एसबीआई ने इस चेक के बजाय आपको क्लियरिंग एडवाइस भेजी कागज पे और पीएनबी ने 1000 रुपए दे दिए। इलेक्ट्रॉनिक इमेज की बात अब शुरू होती है। क्या ऐसा हुआ कि ये P1 Patiala का रहने वाला था, तो चेक लेके आया, तकिए के नीचे रखा, सो गया, सिर में तेल लगा हुआ था। हालांकि उसकी बीवी को सिर का तेल उसके पसंद नहीं आता था, लेकिन फिर भी वो सिर में तेल लगा के सोता था। वो तेल ट्रांसमिट हो गया किसी तरह चेक में और चेक ट्रांसपेरेंट दिखने लगा, या तकिए के नीचे रखा मुड़ गया, किसी अलमारी में रख दिया था मुड़ गया, कट गया थोड़ा सा। अब पीएनबी के पास ये वही कागज लेके गया। पीएनबी का कहना था अब अगर हमने कागज वाला चेक आगे बढ़ाया तो इसकी हालत तो बड़ी दयनीय है, एसबीआई के पास पहुंचते पहुंचते तो चिंदी चिंदी हो जाएगा, चेक के ऊपर पानी गिर गया, गीला हो गया। तब पीएनबी क्या कह रहा है कि भाई साहब ये तो चेक आगे बढ़ने लायक नहीं है, आप ऐसा करो दूसरा चेक लेकर के आओ। सिंपल जवाब यही होता है, दूसरा लेकर के आओ। अब ये P1 कहेगा यार पटियाला से फिर मैं दिल्ली जाऊं, यार प्लीज यार देख लो यार किसी तरह कुछ कर दो भैया। तो आज के जमाने में एक सोल्यूशन है, फोटो खींचो तुरंत, सेल्फी। हाँ, Truncated Cheque का मतलब क्या? चेक की सेल्फी। ये पीएनबी क्या करेगा, इस चेक की इमेज बनाएगा, ठीक है, और Clearing House को क्या भेजी जाएगी? यही इमेज। Clearing house एसबीआई को क्या भेजेगा? यही इमेज। देखिए एसबीआई को क्या चाहिए कि सिग्नेचर टैली कर रहा है कि नहीं, अकाउंट नंबर दिख रहा है कि नहीं, अकाउंट में पैसा है कि नहीं, यही चीजें तो चाहिए। तो या तो कागज का चेक देख ले या इमेज देख ले, बात बराबर है। स्कैन्ड इमेज जाएगी और ये जो कागज वाला चेक होगा क्या होगा बताइए? कागज वाला चेक जाएगा कहां? ट्रंक में। इसी को कहते हैं Truncated Cheque. ट्रंकेटेड का मतलब है कट गया, फट गया, गीला हो गया, स्वेल्ड हो गया, अब ये रख लिया जाएगा बक्से में। ट्रंकेटेड की जो लिटरल मीनिंग है वो यही है कि चेक अपनी ओरिजिनल पोजीशन में नहीं रहा, लेकिन फिर भी उसमें जो जरूरी डिटेल हैं वो दिखाई दे रहे हैं। तो वो अगर दिखाई दे रहे हैं तो ठीक है भाई, चेक आगे बढ़ा देते, चेक आगे बढ़ गया। अब या तो कागज का आगे बढ़े या कौन सा भी आगे बढ़े। अब आप इस स्टेज को समझिएगा, ये पहली स्टेज थी, ये दूसरी स्टेज थी, ये तीसरी स्टेज थी, ये चौथी स्टेज थी, ये पांचवी स्टेज थी और ये छठी स्टेज है। अब अगर कागज का चेक आगे बढ़े तो ये स्टेज नंबर 3 है, और कागज का चेक ट्रंक में डाल करके अगर इमेज आगे बढ़े तो ये स्टेज है 3A, ये स्टेज है 4A, ये स्टेज 5 है और ये स्टेज 6 है। क्योंकि चेक तो एसबीआई के पास रह जाएगा, अगर कागज भी सही सलामत पहुंचा होगा तो चेक एसबीआई के पास रह जाएगा, और अगर इमेज पहुंची है तो भी इमेज एसबीआई के पास रह जाएगी। उसके बाद तो क्लियरिंग एडवाइस देता है कि हाँ भाई इस चेक का पैसा दे दिया जाए या ना दिया जाए। तो Truncated Cheque की कहानी भाई लोगों ये है, आराम से समझना होता है। Negotiable Instruments Act ऐसा कोई पहाड़ नहीं है जो आपकी समझ में ना आए, ठीक है। अब आगे चले तो चेक में सेक्शन 6 की डेफिनेशन को हमने समझा। क्या समझा कि cheque means a bill of exchange drawn on a specified banker and it is payable only and only on demand.
And further जो अमेंडमेंट हुए वो ये, it includes electronic image of a cheque और चेक इन इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म। जो चेक इन इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म है वो क्या है? आपका एटीएम कार्ड, डेबिट कार्ड और जो Truncated Cheque है वो आपने अभी अभी समझा। अब अगले पे आते हैं, Marked Cheque. हालांकि इसको मैं पहले ही बता दूं कि Marked Cheque इंडिया में एक दूसरे रूप में यूज होता है, आरटीजीएस कहते हैं आप उसको। A cheque may be marked or certified by the banker on whom it is drawn as good for payment. Such a marking protects the person to whom the cheque is issued because the amount shall have to be paid on its presentment. Banks in India as a rule do not mark cheque in this manner, and bankers in India are not liable even if a bank has marked a cheque as good for payment. आप शुरू की लाइनों पे ध्यान दीजिएगा। Cheque may be marked or certified by the banker on whom it is drawn as good for payment. देखिए, चेक के साथ जो एक रिस्क फैक्टर रहता है वो क्या रहता है कि अकाउंट होल्डर ने आपको एक चेक दिया, आप लेकर के बैंक के पास तक पहुंचे या क्लियरिंग साइकिल के थ्रू आपने उस चेक को बैंकर को दिया, और जब तक आपका चेक बैंकर के पास पहुंचा तब तक ड्रायर के खाते में सफिशिएंट बैलेंस नहीं था। भाई एक आदमी ने आपको आज चेक दिया, 3 महीने की वैलिडिटी है, आप खुद ही एक हफ्ते के बाद लेकर के चेक गए कैश कराने, उस एक हफ्ते के दौरान उस व्यक्ति ने कुछ और लोगों को चेक दिया था, वो लोग आपसे पहले पहुंच गए, अपने चेक का पैसा लेकर के चले आए, आप रह गए, और जब आप पहुंचे तो बैलेंस इतना था ही नहीं, आपका चेक तो डिसऑनर हो जाएगा।
फिर मुकदमेबाजी शुरू होगी। तो इससे बचें कैसे? इससे बचने का एक तरीका बताया है कि भाई ड्रायर ने आपको चेक दे ही दिया है, ड्रायर ने आपको चेक दे ही दिया है, इसका मतलब उसकी इंटेंशन तो है पेमेंट करने की। अब ड्रायर अपने बैंकर को बोल दे कि भाई इस चेक को एमजीपी कर दो, मार्क्ड गुड फॉर पेमेंट कर दो, मतलब ये चेक अपनी वैलिडिटी पीरियड में जब भी प्रेजेंट होगा तो इसका पेमेंट आप करेंगे। तो एक तरह से हुआ क्या, मान लीजिए D1 के अकाउंट में 10,000 का बैलेंस है और D1 ने आपको 1,000 रुपए का चेक दे दिया है। अब ये 1,000 का चेक एमजीपी करवा दिया, उसके बाद से D1 ने दो चेक और इश्यू किए, 5,000 के और 5,000 के। ओके, तो जब वो दोनों आदमी बैंक पहुंचे तो उनमें से एक का तो 5,000 का चेक क्लियर हो गया, दूसरे का 5,000 का चेक क्लियर नहीं हो रहा है। बैंकर रीजन ये बता रहा है कि साहब इस आदमी के खाते में 10,000 रुपए थे, 5,000 का चेक इसने दिया तो मैंने निकाल के दे दिया आपको, अब बचे 5,000। तो आप कह रहे हैं वो आपको मिल जाना चाहिए क्योंकि आपका चेक तो 5,000 का है, लेकिन मेरी मजबूरी ये है कि मैं 1,000 रुपए का चेक एमजीपी कर चुका हूं। मान लो आप यहां से 5,000 रुपए लेकर के जाओ और वो आदमी आपके पीछे आ जाए, आपके बाद वो आदमी आ जाए, तो उसको मैं 1,000 रुपए कहां से दूंगा? मतलब कहने का सिंपल समझ लीजिएगा, cheque marked in as good का मतलब यह है कि बैंकर उस अमाउंट को आपके लिए तब तक रिजर्व रखेगा जब तक आप जाकर के उसका पेमेंट ना ले लें या 3 महीने का टाइम पीरियड ना बीत जाए। बात समझ में आ गई? बैंकर इंडिया में इस प्रैक्टिस को दूसरी तरीके से करते हैं, आरटीजीएस के माध्यम से करते हैं। अब एक और टॉपिक पे आते हैं, जैसा मैंने आपको कहा था, difference between cheque and bill of exchange. ये एक और पॉपुलर क्वेश्चन है। हमने बिल ऑफ एक्सचेंज को समझा, हमने चेक को समझा, अब देखते हैं इन दोनों के बीच में क्या फर्क है। चेक में क्या होता है, drawee can be a banker only, एक बैंकर के नाम में ही आप चेक इशू कर सकते हैं जिसमें आपका बैंक अकाउंट है। बिल ऑफ एक्सचेंज में drawee can be any person, D2 can be any person. Banker यहां होगा। It is payable on demand and no grace period is allowed. अब आप पूछेंगे ग्रेस पीरियड क्या है? बिल ऑफ एक्सचेंज में आपने किसी को बिल लिख के दे दिया कि भाई एक महीने बाद इस बिल की मैच्योरिटी है, तो वास्तव में बिल कब ड्यू होता है पेमेंट के लिए? 3 दिन के बाद, मतलब एक महीना प्लस 3 दिन। लेकिन चूंकि चेक के मामले में कि ये ऑलवेज पेबल ऑन डिमांड है, तो इसमें ग्रेस पीरियड का सवाल ही नहीं उठता। Bill of exchange में हो सकता है, Bill of Exchange में ऐसा हो सकता है कि ग्रेस पीरियड आपको मिले, यही बात है। While calculating maturity 3 days of grace is allowed. फिर क्या है, it is not required to be presented for acceptance. Why? Because it is payable on demand and no grace period is allowed. Bill of exchange may require presentment for acceptance. जाहिर सी बात है D2 जो देहरादून वाला उसको आपको बताना पड़ेगा ना कि भैया मैं ही हूँ, एक महीने के बाद आऊंगा, तुमसे पेमेंट लेके जाऊंगा। चेक के ऊपर इंपॉर्टेंट है no stamp duty is payable. लेकिन जैसा आपको बिल के बारे में बताया था, बिल तो स्टैम्प पेपर के ऊपर लिखा जाएगा या सादे कागज पे आप लिखेंगे, उस पे स्टैम्प चिपकाएंगे। Cheque may be crossed, account पे चेक, शायद आपको एग्जांपल ध्यान में आ रहा होगा। Bill of exchange can not be crossed. Bill of exchange आपने क्रॉस किया कि बिल इनवैलिड हो गया। तो ये डिस्टिंक्शन है Bill of Exchange और चेक के बारे में। अब एक इसमें चीज है Bank Draft. तो जो Bank Draft है वो Banker Cheque की तरह से इस्तेमाल किया जाता है। आप सबने अपनी लाइफ में Bank Draft कभी ना कभी बनवाए होंगे। Definition आप देखना चाहते हैं, it is an order only by a bank on another bank or on its another branch and not by individual. It cannot be made payable to bearer. जाहिर सी बात है Bank Draft का पैसा किसी न किसी अकाउंट में ही जाएगा। The relationship between the buyer of a draft and the banker is that of debtor and the creditor. The purchaser of the bank draft can cancel the draft at any time before the draft has been delivered to the payee. देखिए, जब आप किसी बैंक से ड्राफ्ट बनवाते हैं तो बैंक आपका कर्जदार हो जाता है और आप उसके लेनदार हो जाते हैं, क्योंकि पैसा अभी आपका ही है। आप बैंक को ऑर्डर दे रहे हैं कि यही पैसा जिसके नाम में ड्राफ्ट बना है उसको ले जाके दे दो, तो मैं ये तुम्हें कर्जा दे रहा हूं, इसका भुगतान तुम उस आदमी को करो, और चूंकि मैंने तुम्हें कर्जा दिया है इसलिए मैं इसको कभी भी वापस भी ले सकता हूं। जैसे आपको एग्जाम फॉर्म भरते हैं, आपने एक Bank Draft बनवा दिया, बाद में आपका मूड बदल गया, एग्जाम फॉर्म नहीं भरना है, आप उस Bank Draft को जाकर के कैंसिल करा सकते हैं। हाँ, कुछ कैंसिलेशन का चार्ज बैंक लेता है, लेकिन आप उसको कैंसिल करा सकते हैं। ये सैंपल कॉपी है डिमांड ड्राफ्ट की, और यहां देखिएगा एक डिमांड ड्राफ्ट है जिसपे लिखा हुआ Banker`s Cheque, ठीक है। तो या तो डिमांड ड्राफ्ट को डिमांड ड्राफ्ट के रूप में इश्यू किया जाता है या Banker`s Cheque के रूप में इश्यू किया जाता है, ठीक है। अब आपने जो चीजें आज यहाँ पे देखी हैं वो ये देखी हैं कि बिल ऑफ एक्सचेंज क्या होता है, चेक क्या होता है, बिल ऑफ एक्सचेंज और चेक के बीच में क्या फर्क होते हैं। कुछ आपने पार्टीज देखी हैं, कुछ आपने इवेंट्स देखे हैं। मुझे उम्मीद है कि लेक्चर आपकी समझ में आया होगा, नहीं समझ में आया होगा मुझे फ़ोन करके आप पूछ सकते हैं। कल एक लेक्चर में और इसका अपलोड करने वाला हूं, parties and kinds of bills of exchange. तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।